हेलो दोस्तों, नमस्कार, मेरा नाम है शिवेश, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में जानेंगे उत्तराखंड में नई भर्ती कब तक आएगी और यह वर्ष उत्तराखंड में रोजगार वर्ष होगा या नहीं। ठीक है, तो देखिए काफ़ी लंबे समय से विभागों में पद खाली पड़े हैं, लेकिन उन पे भर्तियां नहीं हो पा रही है और जिन पदों के लिए यहाँ पे विज्ञप्ति जारी हो रखी है वो भर्तियाँ सभी लटकी हुई हैं। ठीक है, तो देखिए 29 नवंबर तक मुख्यमंत्री ने इन सभी पदों के लिए यहाँ पे सभी विभागों से ब्यौरा मांगा है। तो दोस्तों यह वर्ष रोजगार वर्ष होगा या नहीं, आइए पढ़ते हैं इस न्यूज़ को थोड़ा सा विस्तार से। दोस्तों इसमें लिखा है विभागों में खाली पड़े पदों का ब्यौरा तलब। सरकार ने 27 नवंबर तक सभी विभागों से खाली पद और भर्ती प्रक्रिया की जानकारी मांगी है। सरकार ने ये वर्ष रोजगार वर्ष के रूप में मनाने का निर्णय लिया है। इसके तहत अब भर्ती और रिक्त पदों की समीक्षा की जा रही है। मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने 29 नवंबर को राज्य में भर्ती एवं रिक्त पदों के संदर्भ में सचिवालय में अफसरों के साथ बैठक करेंगे। इसके पूर्व सभी विभागों को मंजूर पद, भरे पद, रिक्त पद, अध्याचन भेजने और भर्ती के लिए तय सीमा के बारे में जानकारी मांगी गई है। अपर मुख्य सचिव कार्मिक राधा रतूड़ी की ओर से इसके बारे में आदेश किए गए हैं। ठीक है, तो देखिए 29 नवंबर को मुख्यमंत्री की बैठक है सचिवालय में और उसमें सभी विभागों से मंजूर पद, भरे पद, रिक्त पद और अध्याचन भेजने वाली भर्तियों के बारे में जानकारी मांगी गई है। यानी कि 29 तारीख को आपको यह मालूम हो जाएगा कि कितने पद रिक्त हैं और कब तक इन पदों पर यह भर्ती की जाएंगी और मुख्यमंत्री की क्या प्रक्रिया रहती है इन पदों की भर्तियों के बारे में। और बात करें रोजगार वर्ष की, तो यह आने वाले समय ही बताएगा कि यह वर्ष रोजगार वर्ष के रूप में मनाया जाता है या फिर नहीं, क्योंकि दोस्तों काफ़ी लंबे समय से उत्तराखंड में वैकेंसी आई नहीं है, जिसके चलते उत्तराखंड में यह जो समस्या है बहुत ही गंभीर समस्या बन गई है रोजगार की। ठीक है, तो मुख्यमंत्री जी को इस पर सोचना चाहिए, विचार करना चाहिए कि जल्द से जल्द उत्तराखंड में वैकेंसी लाई जाए, ठीक है, और भर्ती कराई जाए। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। I hope कि आपको यह वीडियो पसंद आएगी, तो वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर करें। ठीक है, तो दोस्तों फिर मिलते हैं आपको किसी नई वीडियो में किसी नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए बाय, बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद, वंदे मातरम।